दोस्तों, अगर आपका voter id card बना है और उससे mobile number या फिर ईमेल आईडी link नहीं है या फिर link है तो उसे बदलना चाहते हैं तो ये सब आप काम online घर बैठे आसानी से कर सकते हैं। इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिटेल में जानने वाले हैं, तो आइए जानते हैं बिना समय गंवाए। हम अपने ब्राउजर को ओपन करेंगे और इसमें टाइप करेंगे एन वी एस पी। दोस्तों, ये काम आप अपने मोबाइल फोन से आसानी से कर सकते हैं। सबसे ऊपर आएगी N V S P dot in, हमें इसी वेबसाइट पे विजिट करना है। हमारे सामने इस वेबसाइट का कुछ ऐसा इंटरफेस नजर आएगा। ये दोस्तों नेशनल वोटर सर्विस का पोर्टल है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है सबसे नीचे लॉगिन या रजिस्टर का, हम इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे हमें क्लिक करना है don't have account registered as a new user, हम इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम अपना mobile number डालेंगे, इस वाले सेक्शन में कैप्चा डालेंगे जो कि यहाँ पे शो हो रहा है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे लिख रहा है कि ओटीपी सेंड सक्सेसफुली, हमारे mobile number पर जो हमने डाला है उस पर ओटीपी चला गया है, उस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे और वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। देखिए mobile number वेरीफाइड हो गया है। यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है एपिक नंबर का। हालांकि हमारे पास पहले से एपिक नंबर तो है ही, तभी तो हम अपने mobile number को यहाँ पे link करना चाहते हैं। अगर मान लीजिए कि आपके पास एपिक नंबर नहीं है तो डोंट हैव एपिक नंबर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे फर्स्ट नेम डालेंगे, लास्ट नेम डालेंगे, ईमेल डालेंगे और एक पासवर्ड चूज कर लेंगे जो कि स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। सेम पासवर्ड को नीचे यहाँ पे टाइप करेंगे और रजिस्टर पे क्लिक कर देंगे। आप फाइनली रजिस्टर हो जाएंगे। और रजिस्टर करने के बाद आपको इसी पेज पे आना है। यहाँ पे आप अपना mobile number या फिर ईमेल आईडी डालेंगे। यहाँ पे नीचे पासवर्ड डालेंगे जो आपने चूज किया था। यहाँ पे कैप्चा डालेंगे जो कि इस बॉक्स में शो हो रहा है। लॉगिन पे क्लिक करेंगे, हम यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद काफी सारे यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिसमें से एक ऑप्शन है फॉर्म्स का, हम इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों काफी सारे फॉर्म ओपन हो जाते हैं हमारे सामने। हम यहाँ पे क्या करना है कि फॉर्म 8 को यहाँ पे क्लिक करना है। देख लीजिए प्रारूप 8 या फिर फॉर्म 8, हमें किसी पे यहाँ पे एंटर कर देना है। दो ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे, सेल्फ या फिर फैमिली का। अगर आप अपना यहाँ पे करना चाहते हैं तो सेल्फ का यहाँ पे क्लिक रहने देंगे, या फिर फैमिली में मेंबर में किसी का करना चाहते हैं तो इस पे क्लिक करेंगे और उनके voter id card यहाँ पे नंबर डालेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अगर अपना करना चाहते हैं तो सेल्फ पे क्लिक रहने देंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। हमने इस पे क्लिक कर दिया, हमारे सामने ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पे काफी सारे ऐसे डिटेल हैं जो हमारे ऑलरेडी आ गए हैं लॉगिन करने के बाद। यहाँ पे आपको क्या करना है कि स्टेट बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट है, यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, जिसमें जिला से है उसको सेलेक्ट करेंगे। हम थोड़ा सा यहाँ पे नीचे करेंगे तो काफी सारे डिटेल हमारे ऑलरेडी यहाँ पे आ चुके हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है, कृपया सही की जाने वाली प्रविष्टि पर निशान लगाएं। यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, नाम, फोटो या फिर फोटो पहचान पत्र संख्या, पता, जन्म तारीख, काफी सारे यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको क्या करना है कि लिंग पुरुष, स्त्री या फिर अन्य पे सेलेक्ट करना है। हालांकि यहाँ पे डायरेक्टली mobile number यहाँ पे नहीं दिया गया है, लेकिन आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे नीचे आपको कुछ भी फील नहीं करना। देख, देख लीजिए, शुद्ध की जाने वाली प्रविष्टि में शुद्ध विशिष्टियां नीचे दी गई हैं, तो यहाँ पे हमें कुछ भी नहीं करना। हम थोड़ा सा और नीचे करेंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है लिंग को सिलेक्ट करने का, मेल है, फीमेल है या फिर जो भी है, आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप नीचे ऑप्शन मिल जाता है ईमेल आईडी का और mobile number का। हमें क्या करना है कि ईमेल आईडी और mobile number अगर दोनों ही आप डालना चाहते हैं तो डाल देंगे, अदरवाइज सिर्फ mobile number करना चाहते हैं तो mobile number यहाँ पे डालेंगे। यहाँ पे स्थान का नाम डालना होगा, आप जिस भी यहाँ पे स्थान पे रहते हैं यहाँ पे स्थान का नाम डालेंगे। यहाँ पे तारीख बाय डिफॉल्ट यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे नीचे एक बॉक्स में दिख रहा है आपको कैप्चा, जो कि इस बॉक्स में डाल देना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक रेफरेंस आईडी जनरेट होगी, उसे क्या करेंगे आप कॉपी कर लेंगे या फिर उसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे ताकि आप बाद में स्टेटस को चेक कर सकें। स्टेटस चेक करने के लिए आप इसके होम पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे होम पेज पे आ जाएंगे और यहाँ पे आप स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, हम इस पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने दूसरा टैब ओपन होगा। यहाँ पे रेफरेंस आईडी को डालेंगे और ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी स्टेटस होगा सामने आ जाएगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि कितने दिनों में mobile number link हो जाएगा। तो जनरली 10 से 15 दिन लग ही जाते हैं mobile number को link होने में। हालांकि अगर आपके एरिया में या फिर आपके स्टेट में अगर इलेक्शन होने वाले हैं तो ऐसे कंडीशन में voter id card से जुड़े हर काम काफी जल्दी किए जाते हैं, तो ऐसे कंडीशन में 2 3 4 5 दिन में आसानी से हो जाता है। friends इस तरीके से आप अपने घर बैठे voter id card से mobile number को आसानी से link कर सकते हैं। कोई भी सवाल हो, सुझाव हो, कंफ्यूजन हो तो उसी टाइम हमसे कमेंट करके पूछिए, हम जरूर रिप्लाई करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।